Morning dear student, current affair का यह जो वीडियो है वो चौथा नंबर है। ऑलरेडी तीन हो गया हो गया है। तीन का मतलब जनवरी, फरवरी, मार्च तक हम लोग कंप्लीट कर लिए हैं और अप्रैल, मई ऐसे करते करते ना पूरे एक साल का हम कवर करवा देंगे आपको। और उसके बाद मिसलेनियस वाला भी करवा देंगे और जो भी नया नया नियुक्ति है वो सब करवा देंगे, अवार्ड वगैरह से संबंधित पूरा हम कंप्लीट करवा देंगे, ठीक है। तो Current Affairs के लिए कोई भी डाउट आपके मन में नहीं रखना है, ठीक है। चलिए आज देखते हैं, पहला क्वेश्चन यहाँ पर है। चूँकि देखिए ठंडी बहुत ज़्यादा है इस समय, तो थोड़ा अपना ख्याल रखें, हेल्थ को ना आप सर्व सर्वोपरि रखिए। चूँकि ऐसे टाइम में क्या होता है ना कि अगर आप बीमार पड़ जाते हैं, अगर आपको फीवर वगैरह हो जाता है ना, तो पूरी पढ़ाई डिस्टर्ब हो जाएगी, साथ साथ एग्ज़ाम भी आपका डिस्टर्ब हो जाएगा। तो अपना ख्याल रखिए और अगर थोड़ा भी अगर जुकाम वुकाम वगैरह हो रहा है ना तो गर्म पानी पीना शुरू कीजिए, ठीक है। चलिए आते हैं क्वेश्चन पे। अलेक्जेंडर सुची वुसिच, ठीक है, को किस देश के राष्ट्रपति के रूप में फिर से चुना गया है, ठीक ना? अलेक्जेंडर वुसी वुसिच, तो यहाँ पर क्या हो जाएगा? Option number C, Serbia. अब देखिए साल 2017 से ही यह सर्बिया के राष्ट्रपति के रूप में क्या कर रहे हैं, सेवा दे रहे हैं। तो यानी साल 2017 से थे तो 17 से 22 तक थे और फिर से एक बार उन्हें ही चुन लिया गया है, ठीक है। तो ऑप्शन नंबर सी सही हो जाएगा, सर्बिया। अलेक्जेंडर हैं राष्ट्रपति सर्बिया के, याद रखेंगे। चूँकि राष्ट्रपति का कभी कभी पूछ लेता हूँ Current Affairs में भी, इसलिए हमने इसको शामिल किया। अगर कोई भी क्वेश्चन आपके नज़रों के सामने आ रहा है जो कि हमारे द्वारा प्रोवाइड करा जा कराया जा रहा है ना, तो समझिए कि उस क्वेश्चन की कहीं ना कहीं वैल्यू है, इसलिए हम उस क्वेश्चन को आपके सामने रख रहे हैं। जैसे कि यही क्वेश्चन देख लीजिए, हाल ही में रेलवे सुरक्षा बल यानी आरपीएफ ने किस अभियान के तहत कथित कालाबाजारी कालाबाजारी करने वालों के खिलाफ एक अखिल भारतीय अभियान चलाया है? तो यहाँ पर ऑप्शन नंबर ए हो जाएगा, ऑपरेशन उपलब्ध। कौन सा ऑपरेशन था? उपलब्ध। अब देखिए इससे पहले साल 2022 में, मतलब फरवरी में, ठीक ना, फरवरी में भी क्या हुआ था कि इन्होंने एक ऑपरेशन चलाया था जिसका नाम था ऑपरेशन आहट, ठीक है, और इस बार ऑपरेशन उपलब्ध। अगला है कि हाल ही में भारत के राष्ट्रपति ने किस आईएनएस को प्रतिष्ठित प्रेसिडेंट्स कलर प्रदान किया है? तो एक कलर प्रदान किया गया है, तो किसको किस आईएनएस को किया गया है बताइए। ऑप्शन आपके सामने है, क्या हो जाएगा यहाँ पर? INS Valsura, option number D सही हो जाएगा, ठीक ना, आईएनएस वलसुरा, ठीक है। अब देखिए वलसुरा जो है कि तीन रक्षा बलों में से भारतीय नौसेना के लिए उन्नीस सौ इक्यावन में डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद द्वारा प्रेसिडेंट कलर से सम्मानित होने वाली यह पहली भारतीय सशस्त्र सेना थी, ठीक है। तो ये जो आईएनएस वल, वलसुरा है इसको एक प्रतिष्ठित कलर प्रदान किया गया है। अगला है कि भौतिकी भौतिक विज्ञान प्रो, प्रोफेसर अजय कुमार सूद को कितने वर्ष के लिए केंद्र सरकार का प्रधान वैज्ञानिक सलाहकार नियुक्त किया गया है? तो इनको कितने वर्ष का किया गया है? तीन वर्ष का किया गया है। ऑप्शन नंबर क्या हो जाएगा? डी सही हो जाएगा।
नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, वेस्ट इंडीज के किस स्टार क्रिकेटर ने अंतर्राष्ट्रीय क्रिकेट से संन्यास लेने का घोषणा कर दिया है? तो वो है कायरन पोलार्ड, ऑप्शन बी। अगला है कि विश्व विरासत दिवस बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, इसको वेरी वेरी इंपॉर्टेंट में आप रखिएगा, ठीक है, क्योंकि डियर स्टूडेंट यह साल 2017 में पूछा गया था, साल 2019 में, उन्नीस नहीं आई थिंक या 18 में पूछा गया था, है ना, लगातार ये कई बार रिपीट हुआ है। विश्व विरासत दिवस, वर्ल्ड हेरिटेज डे कब मनाया जाता है? 18 अप्रैल को मनाया जाता है, ठीक है। तो इसकी थीम पूछ रहा है ना, तो इसकी थीम क्या होगी? इसकी थीम क्या थी इस बार वर्ल्ड हेरिटेज डे की? धरोहर और जलवायु, धरोहर और जलवायु, ऑप्शन ए से हो जाएगा। और विश्व विरासत दिवस वर्ल्ड हेरिटेज डे 18 अप्रैल को मनाया जाता है, याद रखिएगा, ठीक ना, पूछा जाता है, कई बार पूछा गया है। विरासत दिवस हो गया, विश्व पृथ्वी दिवस हो गया ना, ये भी याद याद रखिएगा, पृथ्वी दिवस। अगर याद हो तो आप कमेंट बॉक्स में लिख लीजिए, लिख दीजिए। चलिए अगला देखते हैं, गुरु तेज बहादुर जयंती हर साल किस तारीख को मनाया जाता है? तो यहाँ पर ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा 21 अप्रैल। हालांकि यह क्वेश्चन पूछा नहीं गया है, लेकिन Current Affairs में था इसलिए हमने इसको शामिल कर दिया 21 अप्रैल। अगला है कि हाल ही में किस देश के प्रधानमंत्री ने गुजरात में वडोदरा के पास हलोल में बनी नई जेसीबी फैक्ट्री का उद्घाटन किया है? तो यहाँ पर ऑप्शन नंबर क्या हो जाएगा? ए, ब्रिटेन, ठीक है। नेक्स्ट है कि सूचना प्रौद्योगिकी उद्योग संगठन नैसकॉम, बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, ने नैसकॉम ने किसको 2022-23 के लिए चेयरमैन नियुक्त किया गया है? चूँकि ये 2022 के लिए भी थे और 23 जो अभी चल रहा है, तो इसलिए ये ज़्यादा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन होता है Current Affairs के नज़रिए से। तो यहाँ पर ऑप्शन नंबर क्या हो जाएगा? बी, कृष्णन रामानुजम। अगला क्वेश्चन देखिए आपके सामने कि प्रत्येक वर्ष, ठीक ना, प्रत्येक वर्ष किस तारीख को world day for safety and health at work मनाया जाता है? तो यहाँ पर ऑप्शन नंबर क्या हो जाएगा? ए, 28 अप्रैल को मनाया जाता है। अगला है कि भारत और किस देश के बीच अक्षय ऊर्जा के हस्तांतरण के उद्देश्य से एक ट्रांसमिशन कंटर कनेक्शन स्थापित करने पर सहमत हुए हैं? तो यहाँ पर क्या हो जाएगा? Option number B, Maldives. Next question देखिए, किस देश के आंद्रे रुबलेव ने सर्बिया ओपन टेनिस प्रतियोगिता का सिंगल्स खिताब जीत लिया है? तो यहाँ पर ऑप्शन नंबर क्या हो जाएगा? ए, सॉरी ऑप्शन बी, रूस, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि फार्मूला वन चैंपियन मैक्स वर्स्टापेन ने किस देश में एमिलिया रोमांगना ग्रांड्स प्रिक्स खिताब जीत, जीता है? बताइए। ऑप्शन आपके सामने है और ऑप्शन नंबर कैसे हो जाएगा? ऑप्शन नंबर ए सही है, इटली। अगला क्वेश्चन है कि किस देश ने रूस और सीरिया के बीच रूसी नागरिक और सैन्य उड़ानों के लिए अपना हवाई क्षेत्र बंद कर दिया है? बताइए। तो ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा तुर्की। अगला है कि विश्व मलेरिया दिवस, देखिए बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, इस बार थीम पूछा है तो एक चीज़ आप कमेंट बॉक्स में कमेंट कीजिए कि विश्व मलेरिया दिवस कब मनाया जाता है, किस दिन को मनाया जाता है। और इस बार जो इसका थीम था ना वो क्या था, harness innovation to reduce the malaria disease burden and save lives. Option A सही है, ये इसका इस बार उद्देश्य था, यानी कि थीम था। अगला है युवाओं, गूगल ने डिजिटल अर्थव्यवस्था का लाभ युवाओं और महिला उद्यमियों तक पहुंचाने के उद्देश्य से किस राज्य सरकार के साथ समझौता ज्ञापन पर हस्ताक्षर किया है? तो यहाँ पर ऑप्शन नंबर डी हो जाएगा तेलंगाना। तेलंगाना की राजधानी कहाँ है बताइए। चलिए उम्मीद है कि आप बता दिए होंगे कमेंट में। अगला है कि केंद्र सरकार के अनुसार वर्ष 2024 तक सड़क दुर्घटनाओं में होने वाली मौतों की संख्या में कितने प्रतिशत कमी लाने का लक्ष्य रखा गया है? तो इसमें 50% यानी 50% कमी लाने का लक्ष्य रखा गया है। अगला कि केंद्र, किस केंद्रीय मंत्री ने तेरह मई 2022 को पटवाई स्थित देश के पहले अमृत सरोवर का उद्घाटन किया? तो देश का जो पहला अमृत सरोवर वो अब्बास नकवी ने, इन्होंने इसका उद्घाटन किया, देश का पहला अमृत सरोवर। अमृत सरोवर एक योजना चल रही है जिसके अंतर्गत जगह जगह पर पोखरे वोखरों को नवनिर्माण करके उसका नाम रखा जा रहा है ना, उस अमृत सरोवर। सरकार वर्ष 2024-25 तक कितने नए घरेलू कार्गो टर्मिनल स्थापित करेगी जो भारत के कार्गो क्षेत्रों, कार्गो क्षेत्र की प्रगति में महत्वपूर्ण भूमिका निभाएंगे? तो क्या हो जाएगा यहाँ पर ऑप्शन नंबर सी यानी कि 33, ठीक है। और नेक्स्ट क्वेश्चन आपके सामने है कि हाल ही में किस, किसने सशस्त्र बलों के जवानों के लिए संशोधित, संशोधित आवास मानक को मंजूरी दे दी है? यहाँ पर ऑप्शन नंबर डी है रक्षा मंत्री राजनाथ सिंह। नेक्स्ट क्वेश्चन जो कि लास्ट है कि किस देश के प्रधानमंत्री महिंदा राजपक्षे ने 9 मई को अपने पद से इस्तीफा दे दिया? तो यहाँ पर ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा श्रीलंका, ठीक है। श्रीलंका की राजधानी कहाँ पर है बताइएगा। और, और एक चीज़ और हम करा दिए हैं श्रीलंका की मुद्रा राजधानी दोनों करा दिए। कमेंट बॉक्स में बताइएगा श्रीलंका की राजधानी कहाँ पर है और श्रीलंका का मुद्रा कहाँ पर है, ठीक है। तो आज के लिए इतने Current Affairs के क्वेश्चन, बाकी चीज़ों के लिए मिलेंगे अगली वीडियो में। यस फ्रेंड्स, चैनल पर नए तो सब्सक्राइब कर लीजिएगा और अपनी राय कमेंट बॉक्स में लिख दीजिएगा। मिलेंगे फिर अगली वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय, टेक।